बीते दिनों 30 जून को प्रसव के दौरान धमधा निवासी की हुई मौत को छिपाने के चलते वीवाई हॉस्पिटल को अगले 30 दिन तक बंद करने का आदेश मिला था, लेकिन ये आज भी खुला नजर आया, जिसको लेकर durg कलेक्टर ने आदेश जारी किया था।
durg के पदनापुर स्थित वीवाई अस्पताल में बीते दिनों 30 जून को प्रसव के दौरान धमधा निवासी गर्भवती महिला की मौत हो गई थी, जिससे इलाज और मौत का कारण छिपाने को लेकर एक आदेश गुरुवार को जारी हुआ, जिसने आदेश durg कलेक्टर पुष्पेंद्र मीणा ने जारी किया। गौरतलब है कि धमधा के वार्ड सात निवासी गर्भवती डिलेश्वरी साहू की प्रसव के दौरान मौत हो गई। नियमितता अस्पताल को मौत के 24 घंटे के भीतर स्वास्थ्य विभाग ने इसकी जानकारी देनी होती है, लेकिन वीआई हॉस्पिटल ने ऐसा नहीं किया। उल्टा अस्पताल ने महिला की हार्ट अटैक से मौत बताकर मामला दबा दिया। जब हेल्थ विभाग की टीम रूटीन जांच के लिए गर्भवती महिला के घर पहुंची, तब पता चला डिलीवरी के दौरान उसकी मौत हो चुकी है। इसके बाद हेल्थ विभाग ने एक नोटिस भेजा, जिस पर अस्पताल प्रबंधन ने गोलमोल जवाब दिया। उसके बाद पुनः नोटिस जारी कर जवाब मांगा गया, फिर भी सही जानकारी नहीं दी गई, जिसके बाद अस्पताल प्रबंधन के रवैये को देखकर स्वास्थ्य विभाग ने कार्रवाई कर बीस हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया। इस मामले में नोडल अधिकारी डॉक्टर अनिल शुक्ला ने बताया कि जुर्माने की राशि को चालान के माध्यम से पाँच दिन के अंदर जमा करना होगा। साथ ही हॉस्पिटल का लाइसेंस निरस्त करने का भी नोटिस दिया गया, लेकिन इसके बाद भी मिले आदेश की अनदेखी कर आज वीवाई अस्पताल पूरी तरह खुला हुआ है। ग्रैंड ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.